तो दोस्तों, जब भी आपने Paytm sound box मंगवाया होगा और आपने या तो आपने Paytm sound box अपने मोबाइल से ऑर्डर किया होगा या एजेंट आपको साउंड बॉक्स देकर गया होगा। जब आपने अपने मोबाइल से साउंड बॉक्स ऑर्डर किया होगा तब आपने एक सिम का चुनाव किया होगा उसमें, और एजेंट ने भी आपके साउंड बॉक्स में एक सिम इंसर्ट की होगी जो कि कंपनी की तरफ से ऑफिशियल रूप से होती है। आपने भी उस समय सोचा होगा कि साउंड बॉक्स के अंदर सिम का काम क्या होता है, क्या हम अपनी सिम इस साउंड बॉक्स में डाल सकते हैं, साउंड बॉक्स के अंदर सिम का काम क्या होता है, जानने के लिए वीडियो पूरी देखनी है आपको और एक भी स्टेप मिस नहीं करना है। चलिए विस्तार पूर्वक जानते हैं। Paytm sound box के अंदर जो सिम आती है वह सिम एयरटेल और वोडाफोन की आती है, जो कि कंपनी की तरफ से ऑफिशियल रूप से होती है। मतलब आ, यह इसमें इसमें जो सिम आती है वो कंपनी की तरफ से ही डाली हुई आती है। आप उसे निकाल कर मोबाइल में ज़्यादा दिन तक नहीं चला सकते हैं। वह एक फोर जी कनेक्टिविटी वाली सिम होती है। अब आप बोलोगे कि साउंड बॉक्स में सिम का काम क्या होता है। साउंड बॉक्स के अंदर जो सिम है, जैसे साउंड बॉक्स के अंदर इस सिम का काम क्या होता है, यह सिम दी गई है, देखिए ये वोडाफोन की सिम है हमारी। और इस सिम का काम इतना ही है दोस्तों कि आपके साउंड बॉक्स को 4G या जो भी इसमें इंटरनेट मिलता है वह इंटरनेट इस साउंड बॉक्स को प्राप्त करवाया जाए, जिससे कि जब इस क्यूआर कोड के ऊपर आपका मर्चेंट अकाउंट को लिंक किया जाएगा, मैप किया जाएगा, तब आपके मर्चेंट अकाउंट में होने वाली सारी ट्रांजैक्शन को इंटरनेट की सहायता से यह बोलकर बताएगा। यदि इसमें रिचार्ज नहीं है, इसमें इंटरनेट का रिचार्ज नहीं होगा तो ये साउंड बॉक्स काम नहीं करेगा। यह एकदम से स्पीकर के रूप में ही रहेगा और आपके ट्रांजैक्शन को बोलकर नहीं बताएगा। और जो ये सिम है, ये सिम का कोई भी नंबर नहीं है एक बार, क्योंकि ये किसी के आईडी के ऊपर इसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, इसकी केवाईसी अभी नहीं की गई है, तो ऐसे में इसका कोई भी नंबर नहीं होता, इसे कॉल नहीं होती है। केवल आप इसे मोबाइल में डालकर इंटरनेट का आनंद ले सकते हैं कुछ एक दो घंटे, उसके बाद तो कंपनी वाले मालूम पड़ जाएगा कि ये मोबाइल में डाल रखी है और इसको वो डिसेबल कर देते हैं। तो इसके बारे में विस्तारपूर्वक जानने के लिए ऊपर आई बटन में वीडियो दी गई है, जिसमें हमने इस सिम को मोबाइल के अंदर डालकर चेक किया था कि ये चल रही है या नहीं। देखने के लिए जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप पूछोगे कि भाई साहब क्या हम हमारी सिम को इस साउंड बॉक्स में डाल सकते हैं? तो दोस्तों डाल तो सकते हो, लेकिन जो इसका सिस्टम है ना वो आपकी सिम के ऊपर सही तरीके से काम नहीं करेगा। वह केवल इसी सिम के ऊपर सही तरीके से कार्य करता है। इसको इस प्रकार से बनाया गया है, इसी कारण से आप अपनी सिम इस साउंड बॉक्स के अंदर नहीं डाल सकते हैं।
तो दोस्तों, इस साउंड बॉक्स का चार्ज एक सौ पच्चीस रुपये महीना होगा। आप चाहे एक रुपये में ऑर्डर करो, चाहे चार सौ रुपये में लोकल से ले लीजिए, इसके ऊपर आपको एक सौ पच्चीस रुपये का चार्ज महीने का देना होगा। और तो इसके अलावा दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके मन में कोई भी प्रश्न हो Paytm, फ़ोनपे, गूगल पे संबंधित, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, आपकी समस्या का हल किया जाएगा। दोस्तों, मैं हूं आपका अपना धीरेन्द्र सिंह बिष्ट, अभी आप देख रहे हैं TechNet Me। चलिए मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो में। चलिए धन्यवाद।